हे गाईज बेलकम टो इटी आई टेक्निकल बॉय और आज हम इलिप्स बनाने जा रहे हैं बाई यूजिंग आर्क ओफ सर्कल मेथड और आज का कोश्चन है ड्रो ए इलिप्स बाई आर्क ओफ सर्कल मेथड मेजर एक्सेश इस 100 mm एंड माईर एक्सेश इस 60 mm तो सबसे पहले हम 100 mm का होरिजेंटल लाइन खेचेंगे 100 mm अब हम पॉइंट लगा लेंगे इसके मिडिल में पॉइंट लगाएंगे अब सेटा स्कॉाइर की हेल्प से एक मिडिल पॉइंट से वर्टिकल लाइन ड्रो करेंगे माइनर एक्सेश के लिए वर्टिकल लाइन ड्रो हो गया है माइनर एक्सेश 60 mm है ना इसलिए हम 30 mm ऊपर ड्रो करेंगे और 30 mm नीचे ड्रो करेंगे ध्यान से 30 mm ऊपर अब हम इस लाइन को नेम देते हैं आर्क लगाएंगे फिर उसका नाम देते हैं F1 और फिर F1 से ओ तक तीन लाइन ड्रो करेंगे कोई भी दूरी का तीन लाइन ड्रो कर सकते हैं आप कितनी भी दूरी का बस तीनों लाइन की दूरी समान होनी चाहिए तीनों आर्क की दूरी समान होनी चाहिए अब उसका नेम देते हैं 1,2,3 अब A से 1 की दूरी चाप में लेकर F1 से उपर आर्क लगाएंगे और फिर नीचे आर्क लगाएंगे वैसे ही F2 पे उपर आर्क लगाएंगे और फिर नीचे आर्क लगाएंगे फिर B से 1 की दूरी चाप में लेकर F2 से उपर नीचे फिर F1 से उपर नीचे फिर A2 की दूरी चाप में लेंगे फिर F1 पर रखकर उपर नीचे आर्क लगाएंगे और फिर F2 के लगके उपर नीचे आर्क लगाएंगे फिर B से 2 की दूरी लेकर B2 दूरी लेकर F2 पर रखकर उपर आर्क लगाएंगे फिर नीचे आर्क लगाएंगे फिर F1 पर रखेंगे फिर उपर आर्ट लगाएंगे नीचे आर्ट लगाएंगे इसी प्रकार फिर A3 की दूरी लेकर F1 से उपर आर्ट लगाएंगे फिर नीचे आर्ट लगाएंगे फिर F2 पर से नीचे चाप लगाएंगे फिर उपर चाप लगाएंगे फिर B से 3 की दूरी लेकर B3 F2 पर से उपर चाप नीचे चाप फिर F1 पर से उपर चाप लगाएंगे फिर नीचे चाप लगाएंगे अब सारे आर्क पॉइंट को आपस में मिला देंगे तो हम अपने सेटा स्कार के फ्रेंच कर्फ को यूज करते हैं आप बहुत सारे फ्रेंच कर्फ मिलते हैं बजार में आप कोई भी फ्रेंच कर्फ से आप बना सकते हो तो ध्यान से हम सारे पॉइंट को आपस मिला देंगे कि ये हो गया मेरा अराम से किजिए बन जाएगा मेरा तो थोड़ा से टेड़ा हो गया है आप अपने घर में कुशिस किजिए अच्छे से बनेगा कि अच्छे से को मिलादें ये हो गया मेरा ये लिपस् कि अच्छे से अच्छे से को अपने घर मेरा ये हो गया है आपने खर रहिस टनulle house